Hello नमस्कार, तो कैसे हैं आप? I hope you are fine and doing well. जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि आपका Uttar Pradesh BSc nursing entrance exam 2024 का जो डेट है एग्ज़ाम की वो है 14 जून, यानी कि शेष आपके पास एक महीना सात दिन का शेष समय बचा हुआ है। यानी कि अभी भी आपके पास इतना वक्त है कि अगर आपने अभी से ठीक से पढ़ना शुरू किया, पढ़ना नहीं क्वेश्चन प्रैक्टिस करना शुरू किया, क्या, क्योंकि अब इतना समय नहीं है आपके पास कि आप चैप्टर्स को प्रिपेयर कर पाओ, लेकिन अगर आप अपने क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करोगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करोगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करोगे, तो कहीं ना कहीं एक चांस है कि आपके बहुत अच्छे मार्क्स आने वाले हैं। आज हम इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं Nursing Aptitude का जो लेक्चर नंबर वन है। इसमें हम आपको बहुत ही अच्छे एमसीक्यूज कराएंगे जिनकी एक्सपेक्टेशन बहुत हाई होगी, यानी कि वो आपके एग्जाम में डायरेक्ट एज it is आ जाएंगे या फिर इससे रिलेटेड मिलते जुलते एमसीक्यू आपके एग्जाम में आने वाले हैं। तो आज के बाद जितनी भी वीडियोस आएंगी इस चैनल पे सभी को देखना है, क्योंकि यूपी में अगर आपको यूपी bsc nursing करना है केजीएमयू से, abvmu से, गारंटीड आप लिख के ले लो कि ये सबसे बेस्ट चैनल होने वाला है आपके लाइफ के लिए, जो कि एक गेम चेंजर होगा आपके एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। और अगर आपको डेली अपडेट से कनेक्टेड रहना है या फिर कोई भी प्रकार की आपकी क्वेरी रहती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में तो पूछ ही सकते हो। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Whatsapp Group का लिंक मिल जाएगा जहां से आप ज्वाइन कर सकते हो। आपकी कोई भी क्वेरी हो डायरेक्टली आप मुझसे पूछ सकते हो, या फिर आपके जैसे वहाँ पे बहुत सारे बच्चे हैं जिन्हें जो भी डाउट होता है क्लियर कर पाते हैं, एक दूसरे से पूछ पाते हैं, तो Whatsapp Group को ज्वाइन करना ना भूलें। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हो और इसमें एक यूनिक बात यह है, आपका जो आपका एंट्रेंस एग्जाम का जो एग्ज़ाम आने वाला है Hindi English दोनों में आने वाला है, तो हमारी इस बैच में जो भी कंटेंट आपको मिलेगा, याद रखना सिर्फ आपको कंटेंट मिलेगा। कंटेंट बोले तो आपको एमसीक्यूज ही मिलेंगे, वो दोनों भाषाओं में मिलेंगे, English as well as Hindi में मिलेगा, ताकि आप अपनी प्रिपरेशन को बहुत ही बेहतर बना सको। इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आपको हमारे kashmedicalacademy का ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। सिंपली प्ले स्टोर से आप कर सकते हो, जिसकी प्राइस वन ट्वेंटी नाइन रुपीज़ है। उसमें आपको Nursing Aptitude के सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे जो कि एग्जाम में आ चुके हैं या फिर आने वाले हैं। फिजिक्स, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, English, इन सभी सब्जेक्ट के आपको मिल जाएंगे। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए आपके क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि एग्जाम में आपके क्वेश्चंस ही हैं जो मदद करने वाले हैं। साथ साथ में आपका वो बैच भी मदद करेगा और हम भी मदद करेंगे आपका एग्जाम में सिलेक्शन श्योर शॉट हो सके। हम यहाँ पर आपको हर क्वेश्चन को पढ़ के बताएंगे, हर एक क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन बताएंगे। हो सकता है वीडियो लंबी जाए, लेकिन पूरा अंत तक जरूर देखें, तभी ये वीडियो आपके लिए कारगर रहने वाला है। और ज़रूर बताएं आपको हमारी क्लासेस कैसी लगी, कैसा अनुभव रहा, कैसा एक्सपीरियंस रहा। तो सबसे पहले पहला क्वेश्चन पढ़ेंगे और क्वेश्चन के साथ साथ आपको एक्सप्लेनेशन भी बताया जाएगा, ये क्वेश्चन ऐसा है तो क्यों है, क्यों नहीं है, सारी चीज़ें, ठीक है। देखो सबसे पहले क्या, सबसे पहले इस क्वेश्चन को हम पढ़ेंगे Hindi में, फिर English में, या फिर English Hindi कैसे भी पढ़ सकते हैं, कोई इशू नहीं है। तो तब तक आप भी क्वेश्चन रीड आउट कर लिया करो। मेरे क्वेश्चन पढ़ने से पहले क्वेश्चन कोशिश करो कि आप इस क्वेश्चन को पढ़ो और खुद से सॉल्व करने की पूरी कोशिश करो। क्वेश्चन कहता है which of the following refers to a program that aims to enable patient to make better use of information and communication technology for health care. यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम उस कार्यक्रम को संदर्भित करता है जिसका उद्देश्य रोगियों को स्वस्थ और स्वास्थ्य देखभाल के लिए सूचना और संचार प्रौद्योगिकी का बेहतर उपयोग करने में सक्षम बनाता है। यानी कि इनमें से ऐसा कौन सा प्रोग्राम है, क्या इसमें से ऐसा कौन सा प्रोग्राम है जो किसी भी मरीज, किसी भी रोगी के ठीक कैसे किया जाना है उसकी नॉलेज को प्रोवाइड करता है। ध्यान रखना, यहाँ पर बोला गया है हेल्थ की नॉलेज को प्रोवाइड कराना, किसी भी नॉलेज को प्रोवाइड कराना नहीं बोला गया है, हेल्थ की नॉलेज को प्रोवाइड कराना है उसके बारे में बोला गया है। ऑप्शंस आपके हैं पेशेंट इंफॉर्मेटिक्स, इसमें आपको पेशेंट्स की इंफॉर्मेशन मिलेगी कि आपको हॉस्पिटल में किस टाइप के पेशेंट्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन हेल्थ, यानी कि आप कैसे इंफॉर्मेशन गैदरिंग कर सकते हैं, कैसे एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकते हैं किसी भी पेशेंट से या फिर किसी भी सीनियर से। थर्ड ऑप्शन है हेल्थ टेक्नोलॉजी, क्या हेल्थ टेक्नोलॉजी थर्ड ऑप्शन है। फोर्थ ऑप्शन है नन ऑफ the above. अब देखो आपको जानना है क्या, आपको उस टेक्नोलॉजी के बारे में पूछा गया, कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के बारे में पूछा गया जो कि हेल्थ एंड केयर के बारे में डील करती हो, तो आपका आंसर हेल्थ के बारे में डील करती हो वो टेक्नोलॉजी हो जाएगी आपकी हेल्थ केयर या हेल्थ टेक बोलेंगे। हेल्थ टेक ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करेंगे और देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। और जस्ट एक वन सेकेंड, हम्म, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंचेंगे और पढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है the official sign of the medical profession is, यानी कि इनमें से कौन सा मेडिकल प्रोफेशन का साइन है। आपने एक सिंबल इस टाइप का कहीं ना कहीं देखा होगा, कुछ इस प्रकार का रहता है, मुझे इतना परफेक्टली बनाना नहीं आता है बट इसी प्रकार के करके आपको देखने को मिला होगा, ठीक है। उस सिंबल का नाम क्या होता है, मेडिकल प्रोफेशनल प्रोफेशन का जो सिंबल है उस इसको हम बोलेंगे कैड्यूसस। क्या बोलेंगे, कैड्यूशस करके इस सिंबल का नाम होता है और आप इसे कैड्यूशस करके ही बुलाएंगे आज के बाद, क्योंकि यही है जो मेडिकल प्रोफेशन का सिंबल माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है और नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे और पढ़ने के हमें और नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि to ensure homogenization when diluting powdered medication in a vial the nurse should, यानी कि इस क्वेश्चन को हिंदी में भी पढ़ेंगे, शीशे में पाउडर वाली दवा का पतला करते समय समरूपता सुनिश्चित करने के लिए नर्स को क्या करना चाहिए। यानी कि इस क्वेश्चन में बोला गया है कि देखो, कभी भी एक नर्स होती है उसे इंजेक्शन लगाना होता है, जब भी आपको एक इंजेक्शन मिलता है लगाने के लिए बॉटल में, लगाने से पहले नर्स को क्या करना चाहिए ताकि आ, आपका जो इंजेक्शन है वो पतला ना हो, ठीक है। पतला करते समय क्या करना चाहिए पूछा गया है। सबसे पहली चीज़ है कि जब भी आपने देखा होगा, आप इंजेक्शन लगवाने गए होंगे, कोई भी injection X Y Z any one, तो नर्स, डॉक्टर, प्रैक्टिशनर क्या करता है, उस बॉटल को शेक करता है। क्या करता है, शेक करता है, ताकि उसकी जो कंसंट्रेशन है, ठीक है, उसके अंदर जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं, जो भी चीज़ें इस्तेमाल की गई उस इंजेक्शन को बनाने के लिए, उस पूरे की कंसंट्रेशन सेम हो जाए। क्या हो जाए, पूरे की कंसंट्रेशन सेम हो जाए। तो क्या करेंगे, <clears throat> तो देखो दो तरीके होते हैं, एक तो विगरस शेकिंग, तेजी से हिलाना, और दूसरा उसको इस तरीके से रोल करना। क्या रोल करना, इससे क्या होगा, आपका जो सॉल्यूशन होगा वो डाइल्यूट हो जाएगा कंसंट्रेशन की, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, roll the vial gently between the palms, यानी कि आप हथेलियों में उस इंजेक्शन की बॉटल को रखें और उसको रोल करें। क्या करें, ऐसे रोल करें, इससे क्या होगा, आपका जो इंजेक्शन है आ, उसको पतला कर पाएंगे, यानी कि उसकी जो कंसंट्रेशन है उसको डाइल्यूट कर पाएंगे, मोर डाइल्यूट कर पाएंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है the main aim of public health is to improve health by promoting health and preventing disease in population, यानी कि सार्वजनिक स्वास्थ्य का मुख्य उद्देश्य आबादी में स्वास्थ्य को बढ़ावा देकर और बीमारी को रोककर स्वस्थ रोककर स्वास्थ्य में सुधार करता है, ठीक है। यही पूछा गया है, इनमें से ऐसा कौन सा प्रोग्राम है जो कि सार्वजनिक स्वास्थ्य का मुख्य उद्देश्य आबादी में होता है और स्वास्थ्य को बढ़ावा देकर बीमारी को रोककर स्वस्थ में सुधार करता है, ठीक है। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन है, तीन ऑप्शन है। पहला option providing medical intervention appropriate for the individual, यानी कि व्यक्ति के लिए उपयुक्त चिकित्सा हस्तक्षेप प्रदान करता है, क्या ऐसा है, या फिर performance research to compare the effectiveness of treatment, ये करके आपको चार ऑप्शन यहाँ मिलेंगे। जब आप थर्ड ऑप्शन पढ़ेंगे promoting health and preventing the disease population, यानी कि इस क्वेश्चन में इस ऑप्शन का हो जाएगा कि आपकी जो अच्छी हेल्थ है उसको प्रमोट करना, और जो भी बैड हेल्थ के जो भी क्या है मेंबर्स हैं या फिर आप उनको मरीज़ बोलें, उनको क्या करेंगे, प्रिवेंटिंग डिजीज़ इन पॉपुलेशन। हम कोशिश करेंगे कि उनके अंदर डिजीज़ ना हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर फाइव, और देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है a licensed medical professional professional who provides hands-on care in different medical and community setting is a, यानी कि एक जो मेडिकल प्रोफेशनल है, मेडिकल प्रोफेशनल है वो हैंड ऑन केयर प्रोवाइड कराता है, यानी कि वो नर्सिंग प्रोवाइड कराता है। नर्सिंग प्रोवाइड कराने का मतलब होता है देखभाल करना, चाहे वो आपको किसी भी दवाइयों की तरह दे करके ट्रीट करके, या फिर आप अगर किसी भी डिजीज़ से गुजर रहे हैं और आपकी हालत नहीं है किसी से बात करने की, चलने की, तो आपकी हेल्प उस चीज़ में कर पाना, उसको हम बोलेंगे क्या करना, हैंड ऑन केयर, यानी कि हाथों हाथ लगे हाथ आपकी मदद करना। ऐसी मदद कौन करता है? क्या जब आप हॉस्पिटल में जाते हैं आपको उठाता भी डॉक्टर है, या फिर एक एमएस सर्जन आपको बेड से उठा करके आपको स्ट्रेचर पे ले जाता है, एम्बुलेंस से निकाल के ले जाता है? नहीं लेके जाता है। तो उसे हम क्या बोलेंगे? उसे हम बोलेंगे, क्या बोलेंगे? ये क्वेश्चन का आंसर क्या बोलेंगे? देखो, स्टाफ नर्स बोलेंगे, रजिस्टर्ड नर्स बोलेंगे, ट्रैवल नर्स बोलेंगे, ओटी नर्स बोलेंगे। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। क्यों? अगर आपसे पूछा जाए कि during the operation, during the operation, OT का मतलब ध्यान देना, जो नए बच्चे होंगे, ओटी का मतलब होता है ऑपरेशन थिएटर। जब भी एक कोई भी ऑपरेशन चल रहा होगा, कोई भी एक सर्जन ऑपरेशन कर रहा होगा, उस वक्त अगर कोई एक नर्स डॉक्टर की हेल्प कर रही है पेशेंट को ट्रीट करने के लिए, तो हम उसको ओटी नर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ओटी नर्स बोलते हैं। वहीं पर अगर जब एम्बुलेंस में अगर किसी मरीज़ को बैठा दिया गया है, उसके दौरान अगर कोई भी उस मरीज़ को कोई भी दिक्कत परेशानी आती है, तो उस वक्त जो नर्स हेल्प करता या करती है उसे हम बोलते हैं ट्रैवल नर्स, ठीक है। अब यहाँ पर बात की गई है, यहाँ पर ऐसे किसी कोई कंडीशनल नहीं पूछा गया, नॉर्मली बोल दिया गया है कि कोई भी कंडीशन हो, एक ऐसा आदमी जो सदा बाहर हो, चाहे ट्रैवल में हो, चाहे ओटी में हो, कहीं पर भी हो, अगर वो हैंड ऑन केयर प्रोवाइड करा रहा है, ठीक है। वो देखो यहाँ पे बोला different medical and community setting, different and medical community भी तो बोल दिया ना, तो इसको क्या बोलेंगे आप, रजिस्टर्ड एक जो नर्स है वही ये काम कर सकती, रजिस्टर्ड हाईली क्वालिफाइड प्रोफेशनल जो नर्स है वो इन सभी कामों को हैंडल कर सकती है। अगर आप एक रजिस्टर्ड नर्स हैं तो आप स्टाफ नर्स भी बन सकते हो, आप ओटी नर्स भी बन सकते हो, आप ट्रैवल नर्स भी बन सकते हैं, ठीक है। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स का देखेंगे क्या राइट आंसर होने वाला है, क्या क्वेश्चन है, क्या इंपॉर्टेंट। और याद रखना लास्ट वाला जो क्वेश्चन था वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, पूछे जाते हैं और पूछे जाते रहेंगे, ठीक है।
ये क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। ये क्वेश्चन कहता है कि to avoid illness people should stay in a, यानी कि बीमारी से बचने के लिए आपको किस टाइप के वातावरण में रहना चाहिए। मुझे नहीं लगता इस क्वेश्चन का आंसर मुझे बताने की ज़रूरत है, फिर भी अगर आपको लगता है ऐसा तो मैं आपको बता दूंगा। पहला ऑप्शन है आपको गंदे वातावरण में रहने की आवश्यकता है, डर्टी सराउंडिंग में। आपको क्लीन सराउंडिंग में रहना, एक स्वच्छ वातावरण में रहने की आदत डालनी होगी, या फिर अशुद्ध हवा में, इम्प्योर हवा में, ठीक है, इम्प्योर एयर में, स्मोकी सराउंडिंग यानी कि धुएं वाले वातावरण में रहने से आपको स्वस्थ रहेंगे या फिर आप बीमारी से बचे रहेंगे। तो इस क्वेश्चन का आंसर मुझे लगता है हर बच्चे को पता होगा कि इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा स्वच्छ वातावरण में रहने से आप हर बीमारी से बच सकते हैं।
Disconnected.
तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं क्या कहता है, और कोशिश करो कि मुझसे पहले क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करो और उसके बाद उस क्वेश्चन का आंसर कमेंट में ज़रूर पिन करो, ठीक है। और कोई भी दिक्कत आए तो कमेंट सेक्शन में आंसर ज़रूर पूछना। जो भी डाउट्स होंगे आपके हर वीडियो में मैं आपके नाम के साथ बताऊंगा, इस बच्चे ने ये डाउट पूछा था, इस डाउट का ये सॉल्यूशन होगा, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है, श्रोणी में प्रसव के भाग के नीचे के सिंकने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? The process when the presenting part sinks in the true pelvis is called. तो याद रखना इस प्रोसेस को हम लाइटनिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लाइटनिंग। Hindi में भी बोलते हैं इसे और English में भी लाइटनिंग ही बोलते हैं। अब चलेंगे क्वेश्चन नंबर एट में, और शायद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट कहाँ गया? क्वेश्चन नंबर एट मिसिंग है, तो क्वेश्चन नंबर नाइन पे हम लोग आ चुके हैं और क्वेश्चन नंबर नाइन पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? क्वेश्चन नाइन पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है which of the following refers to the capacity to access, understand, appraise and apply health information and services and to make appropriate health decision to promote and maintain health. यानी कि इस क्वेश्चन को अगर हम Hindi में पढ़ते हैं तो आपको पढ़ने को मिलता है कि निम्नलिखित में से कौन सी क्षमता स्वास्थ्य सूचना और सेवाओं तक पहुंचने, उन्हें समझने, उनका मूल्यांकन करने और उन्हें लागू करने, स्वास्थ्य और स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के देने और बनाए रखने के लिए उपयुक्त स्वास्थ्य निर्णय लेने के लिए निर्णय की क्षमता को संदर्भित करती है। ठीक है, तो आपको बताना है इसमें से ऐसी कौन सी बॉडी है, ऐसी कौन सी चीज़ है जो कि इन चीज़ों के लिए आपके लिए परफेक्ट बैठेगी। Health accessibility, health appraisal, health literacy, health promote promotion. ठीक है, क्या हेल्थ प्रमोशन, ये आपके पास तीन ऑप्शन है। एक बार फिर से मैं क्वेश्चन को पढ़ता हूँ।
ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर देखो, इस क्वेश्चन का आंसर हेल्थ लिटरेसी होगी। क्या होगी? हेल्थ लिटरेसी होगी। यानी कि अगर आपके बारे में हेल्थ की लिटरेसी है, ठीक है, आप उस चीज़ के लिए साक्षर हैं कि हेल्थ के लिए कॉन्शियस है, क्या है हेल्थ के लिए कॉन्शियस है, आप जान सकते हैं कि आप आ, उनका मूल्यांकन कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? मूल्यांकन कर सकते हैं और उस चीज़ को लागू कर सकते हैं। यानी कि अगर आप डायग्नोसिस सीख जाएं, प्रिवेंशन सीख जाएं, क्योर सीख जाएं, उस चीज़ को हम क्या बोलेंगे? हेल्थ लिटरेसी में काउंट करेंगे इन सभी चीज़ों को आने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन। और क्वेश्चन नंबर टेंथ देखेंगे, टेंथ क्या कहता है। ये देखो एक डेटा बेस्ड क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को आप क्या करो, एक डायरी, एक कॉपी पेन लो। जब भी मेरी क्लास में आओ हमेशा एक कॉपी पेन लेकर के आओ, क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जिन्हें आपको याद करना पड़ेगा, रटना पड़ेगा, और ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। मैं बता दूंगा हर क्वेश्चन कौन सा इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं, डेट वाला। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन पढ़ते हैं। ई एन डी टीबी कार्यक्रम का लक्ष्य किस वर्ष तक भारत में तपेदिक को खत्म करना है? The End TB programme aims to eliminate the tuberculosis in India by which year. इस क्वेश्चन में कहा गया है कि इंडिया से टीबी की जो बीमारी है, इंडिया में जो टीबी की बीमारी है, किस वर्ष तक पूर्णतः खत्म कर दिया जाएगा या कर दिया जाने की घोषणा की गई थी। तो इस क्वेश्चन को आप याद रखना कि इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा इसकी जो अनाउंसमेंट की गई थी दो हज़ार पच्चीस द्वारा तक हम टीबी की जो भी प्रॉब्लम है इंडिया में सबको ख़त्म कर देंगे, हम जीरो पे आ जाएंगे ट्यूबरक्लोसिस की डिजीज़ के मामले में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। ये क्वेश्चन थोड़ा मस्त है, मतलब डेटा टाइप का, और देखो टीबी वाला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, उसे आप मार्क कर लो, डायरी में लिख लो। अगला क्वेश्चन पढ़ेंगे, which of the following listed drugs is is a proton pumping inhibitor. याद रखना, क्या है करना, याद रखना, पूछा गया है प्रोटोन इनहिबिटर पूछा गया है। क्या बोला गया? Proton pump inhibitor. Inhibitor का मतलब होता है किसी भी प्रोसेस को रोकने वाला। जैसे आपने पढ़ा था नर्वस सिस्टम वाले चैप्टर में कि यहाँ से तीन सोडियम बाहर जाते हैं और दो पोटेशियम अंदर आते हैं, ये चीज़ पढ़ी थी कि नहीं पढ़ी थी? ये क्या था, एक प्रोटोन, एक्टिव प्रोटोन पंप था कि नहीं था? प्रोटोन पंप था। तो इस प्रोटॉन को इनहिबिट कौन करता है, क्या इनहिबिट कौन करता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो याद रखना पें, पेंटोप्राजोल, ये आपको वैसे सिलेबस में तो नहीं है, आपको आगे पढ़ने को मिलेगी, एक मेडिसिन का नाम है, फार्मूला है पेंटोप्राजोल, वो आपको इस इनहिबिटर को इनहिबिट करने में मदद करेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे पढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का क्या क्वेश्चन है पढ़ेंगे।
हाँ, to institute appropriate isolation precaution the nurse must first know, यानी कि एक नर्स को क्या क्या चीज़ें पता हो, मतलब ये सब चीज़ें जानने के लिए क्या पता होनी चाहिए। इस क्वेश्चन में कहा गया है किसी भी एक नर्स को, ठीक है, आइसोलेशन प्रिकॉशंस, ठीक है, एक नर्स स्टाफ को ये सब करने के लिए क्या क्या चीज़ें पता होनी चाहिए। तो देखो आपको पता होनी चाहिए क्या क्या ऑर्गेनिज्म जो भी है जो बीमार करता है, बीमार करता है वो ऑर्गेनिज्म मोड ऑफ ट्रांस ट्रांसमिशन पता होना चाहिए नर्स को उसके बारे में, या फिर ऑर्गेनिजम्स ग्रेन स्टेनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पता होना चाहिए, ऑर्गेनिज्म ससेप्टिबिलिटी टू एंटीबायोटिक पता होनी चाहिए, patient susceptibility to the organisms पता होना चाहिए। तो याद रखना, अगर एक किसी नर्स को क्या, अगर एक किसी नर्स को ये पता हो कि किसी भी क्या, किसी भी व्यक्ति को किसी भी डिजीज़ के जो एजेंट होते हैं उनसे हम आइसोलेट कैसे कर सकते हैं, यानी कि आपके एनवायरनमेंट में बहुत सारे ट्यूबरक्लोसिस के bacteria different different air medium में फैले हुए हैं, तो कैसे आप उन उन बैक्टीरिया से पेशेंट को पेशेंट को क्या कर सकते हैं, आइसोलेट कर सकते हैं, ये चीज़ उसे पता होनी चाहिए। और उससे प्रिकॉशंस क्या कैसे लें, क्या हम ऐसी चीज़ें करें कि उनसे आप बच सकें, अपने पेशेंट्स को बचा सकें, ऐसी हम क्या चीज़ें अपनाएँ और क्या चीज़ें बताएँ, ठीक है, और साथ ही साथ में, ठीक है, ये सारी चीज़ें पता हों। तो देखो जब तक आपको नहीं पता होगा कि एक जो एजेंट है, क्या है, एक डिजीज़ कॉजिंग एजेंट है जिसे हम पैथोजन बोलते हैं, वो एक बॉडी से दूसरी बॉडी में जाता कैसे है, उसका ट्रांसमिशन कैसे होता है, जब तक आपको पता ही नहीं होगा तब तक आप आइसोलेट कैसे करोगे, आइसोलेशन कैसे करोगे किसी अदर बॉडी के बॉडी के ऑर्गेनिज्म में जाने से। तो याद रखना इस इस केस में आइसोलेशन प्रिकॉशंस के केस में एक नर्स को उस ऑर्गेनिज्म का, उस ऑर्गेनिज्म ना बोल करके यहाँ पे बोल सकते हैं ऑर्गेनिज्म, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। इसमें आप यहाँ पे आपको पैथोजन भी मिल सकता है, डिजीज कॉजिंग एजेंट भी मिल सकता है। क्वेश्चन का राइट आंसर यही रहेगा, ऑर्गेनिजम्स मोड ऑफ ट्रांसमिशन। क्या होगा, ऑर्गेनिजम्स मोड ऑफ ट्रांसमिशन हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। और नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहता है, हम्म, थर्टीन क्वेश्चन नंबर बहुत मस्त है और ये क्वेश्चन एग्जाम में आने की बहुत ज़्यादा हाई कैपेसिटी या क्षमता, एलिजिबिलिटी आप जो भी कहो वो रखता है, ठीक है। क्वेश्चन कहता है who are sick और have been injured to help them attain fully recover, यानी कि जब कोई बीमार आदमी बीमार हो जाए, घायल हो जाए, उन्हें पूरी तरह ठीक होने में मदद के लिए इनका इलाज करते हैं। यानी कि जब कोई एक व्यक्ति घायल हो जाए, बीमार हो जाए, उस टाइम में क्या, उस टाइम में उसको इलाज जो करता है, उसकी देखभाल जो भी करता है, उसे आप क्या बोलेंगे? एक जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी बोलेंगे, ऑक्सिलरी नर्सिंग एंड मिडवाइफरी बोलेंगे, या फिर आप ए और बी ऑप्शन सी की तरफ जानेंगे, या फिर इनमें से नन ऑफ the these पे टिक लगाओगे। इस क्वेश्चन का आंसर आपको हमें कमेंट सेक्शन में बताना है। मैं तीन तक गिनूंगा, उससे पहले वीडियो को पॉज करो और उसके बाद मुझे कमेंट में बताओ इस क्वेश्चन का आंसर ये होगा, ठीक है। उसके बाद मैं आंसर बताने वाला हूं आपको इसका सीधा सीधा। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि अगर कोई भी नर्स, कोई भी स्टाफ आपकी इन चीज़ों में मदद कर रही है डिजीज से क्योर होने में, प्रिकॉशंस में, और आपकी हेल्थ को ध्यान में रख रही है, तो याद रखना उसको हम क्या बोलते हैं, gnm, जिसे आपने शॉर्ट फॉर्म में बोला होगा। gnm का कोर्स भी होता है gnm एंड मिडवाइफरी का, तो आप याद रखना उसे जनरल नर्सिंग मिडवाइफरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जनरल नर्सिंग मिडवाइफरी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर हम मूव करें, आ, दो क्वेश्चन और बचे हैं आज के लिए, दो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 और 15, दो क्वेश्चन और कराएंगे। बाकी के क्वेश्चन लेक्चर नंबर 2 पर मिलेंगे आपको, तो तब तक आप और पढ़ाई करना। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर 14, क्वेश्चन नंबर 14 कहता है कि which one of the following is the nurse legal responsibility when applying restraints. जब एक नर्स स्ट्रेंस को लगाती है तो उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, क्या लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटीज बनती है, क्या document of the patient behaviour, यानी कि पेशेंट के बिहेवियर के डॉक्यूमेंट उसके पास होने चाहिए, या फिर document type of the restraint used, या फिर चिकित्सक से लिखी आदेश प्राप्त करे सिवाय एज इन, शायद ऑप्शंस में कुछ गलतियां हैं थोड़ी थोड़ी, तो याद लेना, याद रखना इन सभी चीज़ों के लिस्ट उसके पास होनी चाहिए। यानी कि कोई भी रिस्ट्रेन अगर, यानी कि आप ऐसा मान लो कोई भी एक नर्स को इंजेक्शन लगाने के लिए बोला गया है, आप डायरेक्टली जाओ हॉस्पिटल में बोल दो कि मैडम हमको ये इंजेक्शन लगा दो, तो क्या आपको लगता है कोई भी एक नर्स क्या करेगी, डायरेक्टली आपको इंजेक्शन लगा देगी? नहीं लगाएगी। वो पूछेगी भाई क्या हुआ, आप हमें प्रिस्क्रिप्शन दिखाओ, किस डॉक्टर ने आपको कहा है कि इस डिजीज़ के लिए, इस क्योर, इस डिजीज़ को क्योर करने के लिए आपको इंजेक्शन की ज़रूरत है। वही बोला गया है कि देखो document of type of resistant used, यानी कि आपकी इस जो आ, आपकी जो भी डिजीज़ है उसमें कौन सा रेजिस्टेंट रेजिस्ट रेस्ट्रेंट लिखा हुआ, सॉरी मैं रेस्ट रेजिस्टेंट बोल रहा हूँ, रेस्ट्रेंट यूज़ किया गया उसके बारे में उसकी नॉलेज में लिखी हो, और डॉक्यूमेंट होनी चाहिए पेशेंट के बिहेवियर को, ठीक है। और इसका आंसर डी हो जाएगा, ऑल ऑफ these, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, ये क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट है, डेटा बेस्ड है, इसे याद रखना। इस क्वेश्चन में कहा गया है in which year was the national urban sanitation policy NUSP, याद रखना है। इस क्वेश्चन से दो दो क्वेश्चन बन रहे हैं, क्या दो दो क्वेश्चन बन रहे हैं। पहला बन रहा है कि what is the full form of NUSP, क्या बन रहा है, what is the full form of NUSP। तो याद रखना इस NUSP का फुल फॉर्म होता है natural sorry national Urban Sanitation Policy, ये इसका फुल फॉर्म है। और इसको कब किया गया था लॉन्च, याद रखना 2008 में लॉन्च किया गया था। क्या किया गया था? 2008 में लॉन्च किया गया था। तो आज के लिए इतने क्वेश्चंस बहुत ही इनफ हैं। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा इन क्वेश्चंस में क्या था, कैसा था, क्या क्वेश्चन ईजी थे या मेरे पढ़ाने का, मेरे बताने का तरीका, एक्सप्लेनेशन आपको कैसा लगा। साथ ही साथ में अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारा ये bsc nursing का जो कोर्स है आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। और ना करो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप Whatsapp Group को ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लो, जहां पर आपके सारे डाउट्स, सारी प्रॉब्लम्स आपकी दूर कर दिए जाएंगे। तो मिलते हैं पार्ट टू में। और भी अगर आपकी कोई एडिशनल रिक्वायरमेंट हो तो आप उसे भी हमसे पूछ सकते हैं Whatsapp Group में, कमेंट में, कहीं भी, जहां पर भी आपकी मर्जी हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई एनर्जी, नई ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें। All the very best, thank you, have a nice day.